C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक नंबर सत्रह। चिट्ठी आई है। सफ़ा नंबर 109 इस सफ़े पर एक पोस्ट कार्ड दिखाया गया है। पोस्ट कार्ड पर नाम है अहमद अली। मकान नंबर पंद्रह, ब्लॉक सी, मालवीय नगर, नई दिल्ली। पिन नंबर एक एक सिफर सिफर एक सात। अहमद, तुम बताओ, तुम कैसे हो? हम सब दोस्तों को तुम्हारी याद आती है। उम्मीद है छुट्टियों में तुम अगरतला आओगे। सभी बड़ों को आदाब, तुम्हारी रीना। मैं हूँ एक ख़त, कागज़ कलम से लिखा हुआ ख़त, जिसे रीना ने अपने दोस्त अहमद को लिखा। मुझे letter बॉक्स में डाला गया। dakiya ने मुझे निकाला और निकालकर एक बड़े थैले में डाला। मैं हो गया dakiya की साइकिल पर सवार और पहुँचा डाक खाने। वहाँ मुझे थैले से निकाला गया। निकालकर एक ज़ोर की मोहर लगाई गई। मोहर थी अगरतला की, जहाँ से मेरा सफ़र शुरू हुआ। मोहर लगने के बाद मैं दूसरे बड़े थैले में पहुँचा। इसमें बहुत सारे खत थे जो दिल्ली जा रहे थे। डाक खाने की गाड़ी से मैं रेलवे स्टेशन पहुँचा। वहाँ मैं दिल्ली जाने वाली रेलगाड़ी में चढ़ा। पाँच छः दिन के लंबे सफ़र के बाद मैं दिल्ली पहुँचा। वहाँ के डाक खाने के पते के मुताबिक फिर से मेरी छटाई हुई और फिर मोहर लगी। इसके बाद dakiya ने मुझे अहमद के घर पहुँचा दिया। सफ़ा नंबर 110 नीचे रीना के ख़त का सफ़र तस्वीरों में दिया गया है, मगर ये क्या? तस्वीरें आगे पीछे हुई हैं। तरतीब के मुताबिक तस्वीरों के नीचे नंबर डालो। पहली तस्वीर रीना letter बॉक्स में ख़त डाल रही है। दूसरी तस्वीर में dakiya ख़त पर मोहर लगाते हुए। तीसरी तस्वीर में बड़े थैले में ख़त की मौजूदगी और थैले पर दर्ज है नाम दिल्ली।
चौथी तस्वीर में रीना ख़त लिखते हुए। पांचवी तस्वीर में dakiya ख़त को छांटते हुए। छठी तस्वीर में dakiya letter बॉक्स में ख़त डालते हुए। सातवीं तस्वीर में एक खातून ख़तों की छटाई करते हुए और आठवीं तस्वीर में अली ख़त पढ़ते हुए। सफ़ा नंबर 111 रीना ने अहमद को एक ख़त लिखा। अब तुम अपनी क्लास में किसी दोस्त को एक ख़त लिखो। ख़त के ऊपर दोस्त का नाम ज़रूर likhna. सबने ख़त लिख लिए, लेकिन हम उन्हें किसमें डालेंगे? चलो क्लास के लिए एक letter बॉक्स बनाएँ। नंबर एक, जूते का एक खाली डब्बा लो। नंबर दो, डब्बे पर लाल रंग लगाओ या उस पर लाल कागज़ चिपकाओ। नंबर तीन, अब डिब्बे के ढक्कन को कैंची से इतना काट लो कि ख़त अंदर डाला जा सके। लो, हो गया तैयार letter बॉक्स। तुम सब अपने अपने ख़त इस letter बॉक्स के अंदर डालो और अब इंतज़ार करो अपने अपने ख़तों का। अब एक बच्चा dakiya बने, वो letter बॉक्स से ख़त निकाले और सब बच्चों में तकसीम कर दे। दोस्त का ख़त पढ़कर अच्छा लगा? जैसे तुमने अपने दोस्त को ख़त लिखा, वैसे ही तुम्हारे रिश्तेदार और दोस्त भी तुम्हें ख़त भेजते होंगे। तुम घर से कुछ ख़त लाओ और देखो कि ख़त कितने मुख्तलिफ़ तरह के होते हैं। तुम्हें उन ख़तूत में क्या फ़र्क महसूस होता है? किन किन ख़तूत पर टिकट लगा हुआ है? क्या सभी टिकट एक जैसे हैं? उनमें क्या-क्या फ़र्क है? क्या तुमने ख़ुतूत पर daakghar की मोहर लगी हुई देखी है? क्लास में अपने दोस्तों को ख़त लिखकर कुछ बताने में बच्चों को लुत्फ़ आएगा। ख़त नवीसी के लिए उनकी हौसला अफजाई कीजिए। ख़ुतूत की मुख्तलिफ़ अक़साम को जमा कीजिए। सफ़ा 110 में दी गई तस्वीर में औरत को डाक खाने में काम करते हुए दिखाया गया है। ख़ानदान और समाज में सनफ़ी ज़िम्मेदारियों पर तबादला ख़याल करें। सफ़ा नंबर 112 मुख्तलिफ़ तरह के डाक टिकट जमा करके नीचे चिपकाओ।
यहाँ खाली जगह दी गई है। तुम्हारा ख़त तुम्हारे दोस्त के पास कैसे पहुँचा? क्योंकि उस पर उसका नाम और पता लिखा था। सफ़ा नंबर 113 दिए गए पोस्ट कार्ड पर तुम अपना पूरा पता लिखो। यहाँ एक पोस्ट कार्ड की तस्वीर दी गई है। रीना का ख़त तो रेलगाड़ी से दिल्ली पहुँच गया। तुमने कभी सोचा है कि जब रेलगाड़ियाँ नहीं थीं तो दूर दराज जगहों पर ख़त कैसे पहुँचते थे? daak खाने की सैर। स्कूल या घर के पास daak खाने में जाकर देखो कि ख़त कैसे आते जाते हैं। वहाँ इसके अलावा और क्या-क्या काम होते हैं। पुराने ज़माने में ख़त कैसे पहुँचते थे? बच्चों को अपने बुज़ुर्गों से मालूम करने को कहिए। पोस्ट कार्ड पर पता लिखने में बच्चों को मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। बुज़ुर्ग लोग पुराने ज़माने के बारे में मालूमात हासिल करने का एक अहम ज़रिया हैं। इसकी समझ आ जाने से बच्चे बुज़ुर्गों से बातचीत करने की तरफ रागिब होंगे। सफ़ा नंबर 114 यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें दो ख़वातीन नज़र आ रही हैं। ये क्या रज़िया और उसकी आपा ख़त को लेकर क्या बातें कर रही हैं? पहली खातून, जानती हो आपा, आज क्लास में हमने ख़त के सफ़र के बारे में जाना। मैं नानी जान को ख़त लिखूँगी। दूसरी खातून, तुम ख़त लिख सकती हो, मैं उन्हें फ़ोन करने जा रही हूँ। चलना है तो चलो। रज़िया और आपा फ़ोन करने के लिए गाँव की एक दुकान पर गईं। आपा ने फ़ोन नंबर लगाया। दोनों ने नानी से बातें की। दुकानदार को पैसे दिए और खुशी-खुशी घर लौट आईं। तुमने फ़ोन कहाँ-कहाँ देखा है? तुम फ़ोन पर किस-किस से बात करते हो? तुम्हें ख़त likhna या फ़ोन करना दोनों में से क्या ज़्यादा अच्छा लगता है? सनफ़ी तास्सुब और उससे वाबस्ता मसाइल पर बातचीत करें, जैसे टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, मुख्तलिफ़ कारोबार वग़ैरह में मर्द और औरत की नुमाइंदगी। सफ़ा नंबर 115 फ़ोन भी अलग-अलग किस्म के होते हैं। तुमने जो फ़ोन देखे हैं उनकी तस्वीर बनाओ।
यहाँ खाली जगह दी गई है। अपना फ़ोन बनाओ। इसके लिए माचिस की दो खाली डिब्बियाँ या आइसक्रीम के दो खाली कप और धागा लीजिए। दोनों माचिस की डिब्बियों में सुराख करो। एक डिब्बी के सुराख में से धागा निकालकर गांठ बाँध दो। धागे का दूसरा सिरा दूसरी डिब्बी के सुराख में से निकालकर गांठ बांधो। बन गया तुम्हारा फ़ोन। अपने एक दोस्त को फ़ोन का एक सिरा कान में लगाने को कहो और दूसरा तुम अपने मुँह पर रखो। ध्यान रहे कि धागा खिंचा रहे, कहीं छूटे नहीं। शुरू करो अपनी बातें। हमने ख़त भी लिखा, फ़ोन भी किया। बताओ कि ख़त और फ़ोन में कौन सी बातें एक जैसी हैं और कौन सी मुख्तलिफ़। मकामी रहन सहन और माहौल को ध्यान में रखते हुए राब्ता करने के और तरीक़े जैसे मोबाइल फ़ोन, ईमेल वगैरह पर भी बच्चों से बातचीत की जा सकती है। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का सत्रहवां सबक चिट्ठी आई है यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.